नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजी स्टेट में हो अनुराग दिक्षेद उत्रप्रदेश और उत्राखन के अगर आप रहने वाले हैं या आप चाहते हैं कि देश के सबसे बड़े सूबे और उत्राखन की ख़बरें आप तक सबसे पहले पहुँचें तो आप न्यूज प्रदेश की या उत्राखन की सबसे बड़ी ख़बरों की बात करें तो जो सबसे बड़ी ख़बर इस वक्त पूरे देश में हैं वो है स्वामी चिन्मयानन की ग्रफतारी से जुड़ी जीहां स्वामी चिन्मयानन वही स्वामी चिन्मयानन जिन पर यौन शोषन का आरोप लगा वही स्वामी चिन्मेहनंद जिन पर राजनेतिक संडरक्शन का आरोप लगा जो लगातार अब तक तमाम आरोपों के बीच गरफतारी से बचते रहे अब मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है क्योंकि आपसे कुछ देर पहले SIT ने स्वामी चिन्मेहनंद को गरफता क्या है आस्पताल लेकर गई है मेडिकल जाच के लिए और ऐसा माना जा रहा है कि आज सही स्वामी चिन्मेहनंद के मुश्किलें अदालत के रास्ते भी बढ़ सकती है और इस सब के पीछे की जो बड़ी वज़ा है वो है उस पिलिता का लगातार संगर्श जो यारोप आफ तमाम आरोपों के बावजूद तमाम सबुतों के बावजूद पुलिस या S.I.T. को जो एक्शन लेना था वो एक्शन अब तक नजर नहीं आ रहा था एक्शन होता हुआ इससे पहरे पिलिता ने अपना जो बयान है वो अदालत में दर्ज कराया था तकरीवन 20 स्पन्नों का वो बयान था जिसमें पूरी आप बीती पिलिता ने बतायी थी और तब से ही ये लगबग लगबग तैम आना जा रहा था कि अब स्वामी चिनमेनंद की मुश्किलें ब रगातार अलग-अलग तरीके की दलीलें दी जा रही थी कि कैसे इस आरोप का खंडन किया जाए कैसे इस आरोप से खुद को बचाया जाए स्वामी ने चिनमेनंद कभी जो मसाज लेते हुए नजर आ रहे थे इस तरीके की तमाम वीडियो उनके नजर आ रही थे महीं दू जाच है वो प्रवावित नहीं होगी जो भी दोशी होगा उसके खिलाफ कारवाई होगी देखना होगा SIT या पुलिस जिसकी साख पर सवाल खड़ा हो रहा था इतने दिन ग्रफतारी में देरी के चलते अब तमाम जो जाच एजनसी हैं वो किस तरीके से आगे बढ़ती हैं और कैसे स्वामी चिनमेनन्द की मुश्किलें बढ़ती हैं तो इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबार हैं जो हम आपको बता रहे हैं सबसे पहले वो स्वामी चिनमेनन्द की गरफतारी से जुड़ी है शेयर बाजार में देखने को मिल रहा है, आठ सो अंकों का बड़ा फेर बदल यहां पर शेयर मार्केट में नजर आ रहा है और इस GST काउंसल की बेट हैंट में लगबग लगबग यह तैम आना जा रहा था कि कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं वितमंतरी के द्वारा हाला कि इससे पहले भी जो लोन मेला है, 400 जलो में वो आयोजित किया जाएगा, इस तरीके का ऐलान वितमंतराले ने किया है तो लगातार वितमंत्राले सक्रिय है कि किस तरीके से जो तमाम मंदी की बाते की जा रही हैं उनसे निप्टा जा सकता है जो तमाम चुनोतियां सामने आ रही है अरत्वाबस्ता के उनको कैसे एड्रस किया जा सकता है और उसी दिशा में एक फैसला आपसे कुछ देर पहले ल जिनको प्रदानमंत्री नरिद्न मोधी एड्रिस करेंगे और सिर्फ पीम मोधी नहीं बलकि उनके साथ अमेरिगा की राश्पती डोनाल्ड ट्रम्प भी मौजूद रहेंगे जो इस कारेक्टरम को एतिहासिक बनाता है यादगार बनाता है लेकिन इस वक्त जो हैस्टन से ख बहा गया है कि वो अपने घर से बाहर ना निकलें क्योंकि हर जगा सिर्फ और सिर्फ पानी नजर आ रहा है लेकिन दूसरी तरफ जो कारेक्टरम इस्थल है जहां पर वो पचास हजार भारती है जिनको एड्रेस करेंगे संबोधित करेंगे प्रदानमंत्री नरिद्र योगी राज में लॉएन ओर्डर को लेकर है कल ही योग्या दितनात ने कहा था कि हम उत्तर प्रदेश में जो तमाम अपराद हैं संग्डित अपराद हैं उस पर कावू पा रहे हैं आज जो ख़वर आ रही है उसके मताबिक उत्तर प्रदेश में जो ऑपरेशन क्लीन है उ दौनों बदमाशों पर तो जो और योग्या दितनात का ये दावा कि वो अपराद को पूरी तरीके से खत्म करेंगे उत्तर प्रदेश में वो कही ना कही नजर आता दिखता है खासकर सडक पर लेकिन एक थोड़ी अलग तरीके की खबर है और वो है बोटर वेकल एक्ट से जहां पर एक जो हाइडल डिपार्टमेंट है उसके करमचारी थे उनका उत्रप्रदेश पुलिस ने चालान किया चालान की रकम तक्रीबन तीन हजार रुपी थी जैसे ही चालान हुआ तो जो हाइडल के करमचारी हैं उनका गुस्सा भढ़क गया उन्होंने यूपी पुलि इस चौकी में इस कोतवाली में कुल कितना बिझली का बिल बकाया है लगबग 27,000 रुपे का बिझली का बिल बकाया था है तोड़ा सा अटपटा सा लगता है सत्ता का संघर्श के इस तरिके से नजर हता है सिर्फ राजनिती नहीं बलकि एदिकारी यो बीच भी करमचारीय और जैसे ही ये घटना घटित हुई उत्रप्रदेश में मेरट में तोड़न हरकम मच गया पुलिस, खासकर पुलिस के अधकारियों में किसी तरीके से गवार लगाए गई, कहा गया कि बिजली का कनेक्शन जोड़ा जाए, काफी मान मनवल के बाद शाम होते होते उस पुलिस इस तरीके कि तमाम एहम ख़बरों को अगर आप जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं सबसे पहले तो आप न्यूज स्टेट से जुड़ सकते हैं, एक बाद फिर आपसे घुजारिश आप फेस्बुक, टिट्र, यूट्यूब और एप के जरीए हमारे साथ जुड़ सकते और न्यूज स्टेट पर तमाम एहम ख़बरें सबसे पहले जान सकते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, नमस्कार